Hello dear students, welcome to Learn N Prep. I am your teacher Mrs Sonal Patni और हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is force and laws of motion. तो force and laws of motion में आप लोग Force के बारे में पढ़ेंगे और लॉज पढ़ेंगे मोशन के। हम जो फर्स्ट चैप्टर में मोशन पढ़ चुके हैं कि मोशन बेसिकली क्या होता है वो हमें अच्छे से आ गया है, तो अब हमें इजीली और अच्छी चीज़ और भी जल्दी चीज़ें समझ में आ जाएंगी क्योंकि हमारा जो मेन कंसेप्ट है वो फिज़िक्स का मोशन से क्लियर हो गया है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए क्या है, कौन सी चीज़ हमारी मोशन में है। हम देखते हैं जो सूरज है सुबह निकलता है, यहाँ से निकला यहाँ से छिपता है, तो वो भी यहाँ से यहाँ तक मूव करता है, ठीक है। पेड़ से पत्ते टूटते हैं और आपने देखा है पानी क्या है, झरनों से पानी ऐसे फ्लो करता है, रिवर में पानी भी फ्लो करता है, ठीक है। तो ये सब क्या हो रहा है, सब सब चीज़ें क्या कर रही हैं, मूवमेंट कर रही है। सन क्या कर रहा है, अर्थ, अर्थ क्या कर रही है, सन के चारों तरफ मूव कर रही है। तो ये भी सब क्या है, मोशन है, ठीक है। कोई भी चीज़ अगर एक स-, एक ही जगह खड़ी हुई है, उसमें हम बोल देते हैं कि वो उसमें, अ, क्या है, वो मूवमेंट नहीं कर रही है, तो उसमें जान नहीं है। यानी कि अगर कोई चीज़ मूवमेंट कर रही है तो उसमें जान है, है ना, ऐसा हम बोलते हैं हमारी इन जनरल लैंग्वेज में, ठीक है। जैसे कि आप अपने कहीं गए और अपने रूम को बंद करके गए, तो एक चेयर को रूम के अंदर रख के गए, रख कर गए, आप दस दिन बाद आकर देखते हो तो चेयर वहीं रहती है, चेयर वहाँ से नहीं हिलती है। क्यों नहीं हिलती है? क्योंकि वो रेस्ट की कंडीशन में है, उसमें खुद की जान ही नहीं है कि वो चल पाए खुद से, ठीक है। तो उसको जान आए उसमें, है ना, और वो चल पाए, तो ऐसी क्या कंडीशन होनी चाहिए जिसके कारण वो चल पाए, तो उसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। उसी को हम क्या कहते हैं, Force कहते हैं। तो Force क्या करता है, Force जो होता है बेसिकली पुश और पुल करना, किसी भी ऑब्जेक्ट को पुश करना और पुल करना ही।